आज का फर्स्ट वर्ड है सामग्री। सामग्री को English में मटेरियल कहते हैं। मटेरियल मीन्स सामग्री। और पूजा की सामग्री, पूजा की सामग्री को English में worship मटेरियल कहते हैं। Worship मटेरियल मीन्स पूजा की सामग्री। और पूजा, अर्चना, इबादत, उपासना, इन चारों को English में एक ही वर्ड से एड्रेस करते हैं, वो है Worship. Worship मीन्स होता है पूजा, अर्चना, इबादत, उपासना। और पूजा की थाली को Worship प्लेट कहते हैं। Worship प्लेट मीन्स पूजा की थाली। और पूजा की थाली में दीपक होता है। दीपक को English में लैंप कहते हैं। लैंप मीन्स दीपक। और कोई कोई तो मिट्टी का दीपक यूज करता है। मिट्टी के दीपक को English में अर्थन लैंप कहते हैं। अर्थन लैंप मीन्स मिट्टी का दीपक। इसे क्ले लैंप भी कहते हैं। क्ले लैंप का मतलब भी मिट्टी का दीपक ही होता है। उस दीपक में लौ निकलती है, जब उसे जलाया जाता है तो वो लौ निकलती है, उसे English में फ्लेम कहते हैं। फ्लेम मीन्स लौ। दीपक में रुई की बाती लगाई जाती है। रुई की बाती यानी कपास की बाती। हम लोग की तरफ इसे फूल बत्ती कहते हैं। आपकी तरफ क्या कहते हैं दोस्तों, कमेंट करके जरूर बताइएगा। रुई की बाती को कॉटन विक कहते हैं। कॉटन विक मीन्स होता है रुई की बाती। घी का यूज किया जाता है। वैसे घी को तो English में घी ही कहते हैं, इसके लिए अलग से भी वर्ड है clarified butter. Clarified butter means घी। और कपूर को कैम्फर कहते हैं। कैम्फर मीन्स होता है कपूर। और धूप बत्ती, धूप बत्ती जलाई जाती है ताकि खुशबू बिखरे। धूप बत्ती को इंसेंस कहते हैं। इंसेंस मीन्स धूप बत्ती। और अगरबत्ती जो कि पूजा के वक्त जलाई जाती है, जिससे खुशबू वाले धुएं निकलते हैं, अगरबत्ती को इंसेंस स्टिक कहते हैं। इंसेंस स्टिक मीन्स होता है अगरबत्ती। इसे जॉस्टिक भी कहते हैं। जॉस्टिक मीन्स भी अगरबत्ती होता है। और धूपदानी, इसे सेंसर कहते हैं। सेंसर मीन्स होता है धूपदानी। नेक्स्ट वर्ड है शंख। शंख को English में कॉन्च कहते हैं। कॉन्च मीन्स शंख। और पीतल की घंटी को ब्रास बेल कहते हैं। ब्रास बेल मीन्स पीतल की घंटी। और कलश को अर्न कहते हैं। अर्न मीन्स होता है कलश। और पूजा की सामग्री में सुपारी भी होती है। सुपारी को बीटल नट कहते हैं। बीटल नट मीन्स सुपारी। और चंदन की लकड़ी का भी इस्तेमाल किया जाता है। चंदन की लकड़ी को English में सैंडल वुड कहते हैं। सैंडल वुड मीन्स होता है चंदन की लकड़ी। और गंगा जल को होली वाटर, होली वाटर यानी गंगा जल, पवित्र पानी। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। और अभी तक चैनल को SCRIBE ना किया हो तो चैनल को SCRIBE जरूर कर लें। नेक्स्ट वर्ड है सिंदूर। सिंदूर को English में वर्मिलियन कहते हैं। वर्मिलियन में सिंदूर। और जनेऊ को सेक्रेड थ्रेड कहते हैं। सेक्रेड थ्रेड मीन्स जनेऊ। और लौंग, लौंग को क्लोव कहते हैं। क्लोव मीन्स लौंग। नेक्स्ट वर्ड है पान के पत्ते। पान के पत्ते को बीटल लीव्स कहते हैं। बीटल लीव्स मीन्स पान के पत्ते।
नेक्स्ट वर्ड है तुलसी के पत्ते। तुलसी के पत्ते को English में बेजल लीव्स कहते हैं। बेजल लीव्स मीन्स तुलसी के पत्ते। ये बहुत ही फायदेमंद होता है और पूजा में भी यूज होता है। नेक्स्ट वर्ड है नारियल। नारियल को English में कोकोनट कहते हैं। कोकोनट मीन्स नारियल। और कंडा या उपला, कंडा या उपला को English में काउ डंग केक कहते हैं। काउ डंग केक मीन्स कंडा या उपला। गाय के गोबर को काउ डंग कहते हैं। काउ डंग मीन्स गोबर। याद रहे डंग, डी यू एन जी। अगर आपने डी यू एन के लिख दिया तो डंग मीन्स होता है डुबोना। राख को English में ऐश कहते हैं। ये जो धूप बत्ती अगरबत्ती से निकलती है उसे राख को ऐश कहते हैं। और मूर्ति या प्रतिमा को English में आइडल कहते हैं। आइडल मीन्स मूर्ति या प्रतिमा। अच्छा, देवी देवता की होती है, देवी या देवता को English में डाइटी कहते हैं। डाइटी मीन्स होता है देवी या देवता। और खंडित, कुछ मूर्ति खंडित हो जाती है, खंडित को English में फ्रेगमेंटेड कहते हैं। फ्रेगमेंटेड मीन्स होता है खंडित। नेक्स्ट वर्ड है माला। माला को गार्लैंड कहते हैं। गार्लैंड मीन्स होता है माला। और मुकुट जो देवी देवता के सर पर लगा होता है उसे क्राउन कहते हैं। क्राउन मीन्स होता है मुकुट। और जो प्रसाद चढ़ाया जाता है जिसे चढ़ावा भी कहते हैं, इसे English में ऑफरिंग कहते हैं। ऑफरिंग मीन्स होता है प्रसाद या चढ़ावा। और जो पूजा करते हैं पुजारी, उनको English में प्रीस्ट कहते हैं। प्रीस्ट मीन्स होता है पुजारी। नेक्स्ट वर्ड है भक्त, जो कि English में डेवोटी कहलाते हैं। डेवोटी मीन्स होता है भक्त। और भगवान पर आस्था रखते हैं लोग, आस्था को English में फेथ कहते हैं। फेथ मीन्स होती है आस्था। नेक्स्ट वर्ड है प्रार्थना, जिसे उर्दू में दुआ कहते हैं, इसे English में प्रेयर कहते हैं। प्रेयर मीन्स प्रार्थना या दुआ। और प्रार्थना करना यानी दुआ करना को प्रे कहते हैं। प्रे मीन्स दुआ करना। और भजन को English में हिम कहते हैं। हिम मीन्स भजन। और मंत्र जिसको जपा जाता है, मंत्र को चैंट कहते हैं। चैंट मीन्स मंत्र। और त्रिशूल जिसे भोले शंकर लेकर चलते हैं, त्रिशूल को ट्राइडेंट कहते हैं। ट्राइडेंट मीन्स त्रिशूल। और गदा जिसे हनुमान लेकर चला करते हैं, गदा को मेस कहते हैं। मेस मीन्स गदा। और चक्र जिसे विष्णु लेकर चलते हैं, इसे English में डिस्कस कहते हैं। डिस्कस मीन्स चक्र। और बांसुरी जिसे कृष्ण बजाते हैं, बांसुरी को English में फ्लूट कहते हैं। फ्लूट मीन्स होता है बांसुरी। और उपवास या व्रत जिसे रोजा भी कहते हैं, इसे English में फास्ट कहते हैं। वैसे उपवास रखना या व्रत रखना को भी English में फास्ट कहते हैं। और शुभ मुहूर्त, ऐसा समय जब अच्छा कार्य किया जाए, उस वक्त को ऑस्पिशियस टाइम कहते हैं। ऑस्पिशियस टाइम मीन्स होता है शुभ मुहूर्त। और मंदिर जहां पर पूजा की जाती है, इसे English में टेम्पल कहते हैं। टेम्पल मीन्स मंदिर। और मस्जिद जहां नमाज पढ़ी जाती है, इसे मॉस्क कहते हैं। मॉस्क मीन्स होता है मस्जिद। और गिरजाघर जहां पे प्रेयर के लिए जाते हैं, इसे English में चर्च कहते हैं। चर्च मीन्स गिरजाघर। दोस्तों आज का quiz है शंख और खंडित मूर्ति, इसे English में क्या कहते हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा और वीडियो को लाइक और SHARE जरूर करिएगा। और दोस्तों अभी तक CHANNEL को SUBSCRIBE ना किया हो तो CHANNEL को SUBSCRIBE जरूर कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। शुक्रिया दोस्तों।